लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें क्टेकन कुछ। झाल झाल कि नजर आया अभी नहीं भाई जान नजर आते हैं उसका खेल खत्म कर देंगे कर देता हूँ हलो मुखबत का मामला तुम्हें बताया था हमने तुम कहा हो हम तो फस गए उसकी भाई को हमारे बरे मिल्म हो गया है और भाई यान यह रहाँ जालिप से घेल ले इसको बोडिया का डालो इसकी है यह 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 एफ इड़ता थाफ सामुरा रे हाहा house हाहा हाह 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 ये क्या दोस्त हमारी हिवासत करने की बजाए मौत के मुँँ में लेकर आ गए हो ये तो लावनिया का घर है मौबबत होने के बाद ये सब नहीं सोचते मुकाबला किया जाता है कौन है बे तू कम से कम अपनी बेहन से तो कबल पूछ लिया होता कि वो किस से मौबबत करती है यही है वो तू अपनी बेहन से कितने मौबबत करता है इसका इलमत तो हमें नहीं है लेकिन तुम्हारी बेहन को हिम्मत दिलाने वाला यही है अगर तुने इन दोनों की बात मान लिए तो तेरा होने वाला जी जाए ही है इन लोको को हमारी जरूरत नहीं है तुम्हारी है आगर दुम्हारी है झाओ प्रॉर्क याओ हुआ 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 है प्रजूब लुजूब लुझा लुझाँ ये आवेह gonnae ई overly बिसे हैं ये क्षविट क्षवर ईएक 000 इस इसमादो पूल अटाब थाब ता फ्राव कुग थाभ बुडब जैसको पाराभोूूूूूूूूूूूूू… और इसको क्या हुआ पांच मिनिट तक इसे कुछ समझ में नहीं आएगा तुम जा कर लावने को लिकर आए साले साहब हम आपकी बहन को लेकर जा रहे हैं गल्ती के लिए माजरत चाहते हैं इचाहसे दीचे दिया चलो इन दोनों के दर्मिया आने की कोशिश मत करना क्योंकि तुम्हें और इनके दर्मिया हम खड़े हैं अगर हमसे टकराने की हिम्मत है तुम में तो आजाओ बोटी- सब्सक्राइब तेरे य तरिक अरुटी कर दूंगा तेरी नही तेरे गुरूर की LADIES AND GENTLEMEN वी गुद धाुग्टियूस अवर्थ 2,000 CRO RUPEES अनली बचस अफ यू गासी गॉबराशन WHO'S THAT ? क्रिश that's my son Krishna my life my everything अरे बेटा तुम यहां कैसे हमें बिज जरूर आपका थोड़ा सा बग चाहिए हमारी तु पूरी जिन्दीगी तुम्हारी खातिर है बेटा सर येस इस कॉंट्रेक्ट का क्या करें खारिज कर दो क्या वो मेरे फर्जन से एहम नहीं है अरे तुम यहां कैसे क्रिश ने राप्ता करके पंद्र मिट में आने के लिए कहा इसलिए आगई ठीक है आओ यह सब क्या है इन लोगों को यहां लेकर आगे हमारी शादी भी करा दिया अंकल दैट्स माइस सब्सक्राइब जब हमारे फर्जन की उम्पर के थे तब यह अपने दोस्की शादी इसे तरह से कराना चाहते थे बदकिस्मती से नहीं करा पाई लेकिन हमारे फर्जन ने कर दिखाया जब देखो तब एक ही फसाना हमें दुआएं दीजी अंकल खुश रहो जीते हो बेटा कृष्णा तुम्हारे भी अगर कोई ऐसा मामला है तो ऐसा ना करना उसे घर लाकर हमसे तारूफ कराना तेरी की अब ही हाजिर होते हैं यह वोो आपने फर्माया था था ना हमसे हमारे कोई मामला हो तो आपसे तारूफ करा दूँ यह देखिए मध हो एक साल से हमारा चकर चल रहा है डड़ी तुम्हें इल्म है हम भी लड़की को इसी तरह लाकर अपने वाली से तरूफ कराना चाहते थे हमारे नसीब में वो नहीं थी आप थी, क्या करें ने, हमारी कहने गा मतलब जो हम नहीं कर पाए वो इसने करके दिखा दिया हमारे वालीद ऐसे ही है यह ऐसे ही है जब भी फरजन कुछ गलत करता है तो उसे खबरदार करने के बज़ाए उसकी हिमायत करते हैं और कुछ नहीं तो मंदर आओ बिटी, तुम्हारे वाल दिन क्या करते हैं वो गाव में हैं हम यहां शहर में रहकर एंजिनेरिंग की तालीम हासिल करें हैं और तालीम हासिल करके तुम क्या करना चाहती हूँ कृष्णा से शादी करने का इरादा है अलविदा अंकल आँटी फोन कहां गया हलो कृष्ण, हमें तुमसे मुलाकात करनी है किसलिए? क्या हुआ, मालूम होता है परेशानी बहुत ही बड़ी है तुम्हें कैसे इल्म हुआ? लड़की जब ऐसे मसका लगाती है तो इल्म हो ही जाता है कि उसके दिल में क्या है वरना तो वो सीधे बात करती है ऐसी बात नहीं है, हमारी एक सहेली है वो बात नहीं है यार, वो काफी जहीन है यहां की तालिम के बाद आगे की तालिम के लिए वो यूएस जाना चाहती है तो बात आगई एटी एम पर, उसे पैसो की ज़रू होता है आरे, कबल पूरा मामला तो जान लो उसके वालिद अपनी काउं में किसी लड़के के साथ उसकी शादी कराना चाहते है वो वल दरजे का बदमाश और लफंगा है इसलिए उससे पीछा चुड़ाने के लिए उसने अपने वालिद से कहा कि उसका एक आशिक है ओ, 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 ये तो कोई शत्रंच का फसाना मालूम होता है ये फसाना नहीं हकीकत है और उसके वालिद ने उसके आशिक से मुलाकात करने के लिए बुलाया है अरे वाह, मालूम होता है वो चाल चलने में माहिर है, बजा फरमाया, लेकिन अब वो मुकमल तोर पर उलज गई है, इसलिए उसके लिए एक आशिक चाहिए, मालूम होता है तुम्हारी सहली को आशिक नहीं चाहिए, कुर्बानी का बकरा चाहिए, वो तो किसी को तो बनना ही कोई नजर में तुम्हारी कौन है वो कि निमांग कर अपया क्या तुम्हारा तुम्हारा तुम से जरा मुपत से गुफतव को क्या कर ली तुम हमें जा रही हो वैसे यह बता वह है कौन भूमी भूमी पर तो हम खड़े हैं ऊपर आस्मान में क्रिश भूमी अब हाँ चोड़ सकते हो वह सब ठीक है हर लड़की कहती है कि उसका आशिक है और उसे लाती भी है तुम्हारा कोई खास मामला है क्या या फिर तुम्हारे वालिद उसे दावत देंगे जैसे कि किसी को जश्न में दावत दी जाती है कभी जश्न ना मनाने वाल कि सही सलामत वापस लोटाओगे इसलिए हम तुम्हें बेज रहे हैं तुम्हें मुत्वज़े करके हम फस गया अच्छा यह बताओ अगर यहां से सिधे अमेरिका उड़ जाये तो यह अपने वालिद का दिल नहीं तोड़ना चाहती है क्रिश बहुत खोब चश्मा पैन कर यह तो तुम अपने आशिक के कुर्बानी दे रही हो दुनिया में ऐसी पहली लड़की हो तुम हां तो क्या हुआ अपने घरवालों से क्या कहोगे जब हमारा दिल अंदर से कहता है तभी हम वालिद को बता देते हैं अदाकरी कब से शुरू करनी है क्रिश्णा बोलो अब हमारी समझ में आ रहा है कि मुस्तक्बिल हमारे साथ क्या करने वाला है तुम्हारा कोई भाई बहन मतलब कोई रिष्टेदार कोई नहीं है हम अकेले हैं हमारी तरह तनहा है मतलब तुम्हारे घर में तुम्हारे वाले तुम्हारी वालिदा और तुम तीन अफराद है तीनों को संभाला तो हमारे बाएं हाथ का खेल हमारे साधा और 20 अफराद रहते हैं क्या कहा हो 20 अफराद? हमारा मुश्टर का खांदान है कृष खांदान है या रेल गड़ी यह है मेरे वालिद सहब सत्य प्रकाश हमारे पैदा होने के दो साल बाद हमारी अम्मा दुनिया से चल वसी सब कहते हैं कि उसके बाद मेरे वालिद साब बहुत बदल गए है उनसे सिर्फ खांदान के लोग ही नहीं पूरा गाउं खौफ खाता है अजीब सा बरताव है उनका पसंद आया तो खादिम को भी सर पर बिठा कर रखते हैं और अगर पसंद नहीं आया तो शेहनशा को भी इससत नहीं देते आज तक हमारे वालिद ने एक मरतबा भी हमसे गुफतकों नहीं किये क्रिश हम तो इतने सार कर रहे हैं कि वो वक्त कब आएगा यह है हमारे खांदान की तस्वीर तुम्हारे वालिद ऐसे बैट है जैसे स्कूल में हेड मांस्टर बैटते हैं यह हमारे बड़े फूपा हैं सीनू यह ताश के दिवाने हैं यह हमारी बड़ी फूपू कलावती यह हैं उनके फरजन्द यह हैं छोटे फूपा बासू 15 साल कबल संक्रांत्र के रोज आये थे अगले तहवार को चला जाओंगा ऐसा कहा था पर देखो अभी तक यह ही रुके हैं यह हमारी छोटी फूपू सावित्री यह हैं मेरे बड़े चाचा और यह हैं चाची यह छोटे चाचा छोटी चाच यह उनकी बच्चे हैं तुमसे एक बात पूछे हैं मधू और तुम्हें बक्रे वाली तरकीव कैसे सुच गई हमारी नहीं क्रिश यह तरकीव दादु की है अच्छी ताली महासिल करके जिंदगी में कुछ बहतर करने का ख्याल रखने वाली लड़की को उस नालैक के हाथ किया था कि उसके फरजंद की शादी में अपने दुखतर से करवाऊंगा हम तो बस अपना वादा निभार है हमारी समझ में यह नहीं आ रहा है कि आपको इतनी फिक्र क्यों हो रही है यह तो तुम तब समझोगे जब उसकी लाश आएगी क्या मतलब भूमी शहर में किसी ल अगर आप कहें तो आने वाले फागुन के महा में शहनाई बजबा दूँ हम उसका शहरा बांद कर उसकी बारात निकालने के लिए नहीं बुला रहे हैं चेहरे पे कालिख पोथकर भगाने के लिए बुला रहे हैं उससे शादी नहीं करनी है ऐसा हम भूमी से बुलवाएं तो हम सब उसके साथ दुश्मनों की मानीन बरताओ करेंगे उसके बाद वो खुदी भूमी को ठुगरा कर यहां से चला जाएगा और भूमी हमारे पास ही रहेगी यह है हमारा मनसुबा कोई भूम नहीं भूटा है बस का टायर फट गया है जारी का टायर यहां भटा है मतलब सबका काम तमाम है इस गाउं में क्यों उतर रहे हैं जानगवानी है क्या कि यह कौन लंगूर है बे जो हमारे गाउं में उतरा है कि इस गाउं में रहता है इस गाउं में उतरने की हिम्मत कैसे हुई चेरी इस लड़के न हमारे गाउं के लड़के गुमारा हात्यार निकालो ने इकालो ने इकालो निकालो करन है वो जिसने हमारे मुलाजिम पर हाथ डाला हम है उसकी वज़े बस का टायर फट गया था नीचे सिगरेट पीने के लिए उतरे तो हमारे गिरिबान पर हाथ डाला हमको अच्छा नहीं लगा इसलिए मार दिया हमारे आने में एक मिनट की और देरी हो जाती तो तुम्हारा क्या हश्र होता इल्म है उसे की तरह और दस अफराद धूल चाट रहे हो दो लेकिन तुम किसके घर जा रहे थे सत्या प्रकाजी के घर पर पकड़कर बांदो इसको इसे छुडाने के लिए गाओं वाले आते हैं या घर वाले देखना है मुझे भाई मारे गाओं में आने वाली बस को उन लोगों ने रोख लिया है रुख जाओ इस मर्तबा तो तुम बच गए लेकिन ख्याल रहे वहाँ से वापस जाने के लिए तुम्हें इसी गाओं से गुजरना होगा तुम्हारे रूबरू खड़ा होने की भी जिसकी अवकात नहीं थी आज वो तुमसे नजर मिला कर बात कर रहा है हम्ह हम्ह व्रिन्दावन नाम तो अच्छा है मालकी वो लोग आ गए अच्छा बाबुजी बच्चे लोग आ गए क्या कहा क्या चोड़ी चाची हैरियत से है ना क्या फूपा जी क्या खेल रहे दे रमिया तीन पत्ता है ओ ओ दादा जी साश्टांग प्रणाम प्रभुजी अब देखो हम कैसे बंदर का नाचने चाहते हैं इल्म हुआ कि तुमने गाउवालों को मारा है क्या तुम इतने बड़े जिगर वाले हो यह तुमार खाने वाला ही बता सकता है कि हमारा जिगर कितना बड़ा है वैसे आजकल हमने हाथ उठाना बिलकुल कम कर दिया है कबल हमारा यह सब खाश शौक था लेकिन अब सुधर लेकिन लोग प्यार से हमें क्रेश बुलाते हैं तुमारे वालिद क्या करते हैं क्रिश्णा ग्रूप आफ कंपनी जैसे बड़े कंपनी में एक चोटे से क्लर्क हैं तो तुम्हें कलर के लड़के हो हम गरीब खांदान से हैं शहर में और भी लड़कियों के होते हुए तुम काम क्या करते हो आपके दुखतर से मौबत करते हैं यह जो करती है वही हम भी करते हैं क्या देखकर तुमने इसे पसंद किया पसंद करने की कोई वज़े नहीं होती है लेकिन कोई वज़े होगी तभी तो पसंद किया होगा अरे यह मामला इनका है इससे तुम्हें क् लेके जाओ इसे अंदर शुक्रिया जनाब फेर बुला का दोगी दादा जी तुम्हारे वालिद से मुखातिब होकर हमें इल्म हो गया था कि हमारी ऐसी खास खातिरदारी होने वाली है हमारे वालिद साब के बरताव के लिए हम माफी चाहते हैं क्रिश हम जैसे खूबसूरत नौजान को साथ तो ले आई हो लेकिन इतनी जल्दी कोई दामात को बुल तो नहीं करेगा सब लोग ऐसे ही होते हैं कब लगरसते हैं उसके बाद बरस जाते हैं आचा यह सब छुड़ो बारा क्यों बजना है तुम्हारे चेहरे पर सुनो हमारी माशुका का चेहरा हमेशा फूल की मानिन दमकता रहना चाहिए हमारे वालिद यह कहते हैं हसो और हसाते रहो यह हुई तुम्हारी बहन हामिला है तो उसके बच्चे गिराने का खर्चा हम अदा कर देंगे पैसे जबान बंद करने के लिए दिया था कर्द समझ का लखने के लिए नहीं हमारी बहन से शादी का वायदा करके तुमने उसे धोका दिया है जब हमने कपड़ा पहनना नई सीका था से हमारी और भूमी का रिष्टा ही ये पूरा कहों जानता है अगर तुम्हारी बहन ने हमारी इज़्जत उचा ली तो हम उसका हश्र मौत से बत्तर कर देंगे तुम्हारी बहन हमारे साथ सोई थी तो इंसाफ मांगने हमारे पास आना चाहिए था तुम्हें हमारे ससुर क पास जाने की क्या सरूर थी आज जाकर अपनी बेहन का बच्चा गिरवा दो नहीं तो हम तुम्हारी बेहन कुए में गिर गई ऐसा अफवाव फैला देंगे भाई बाहर आपके मुटालिक कोई पूछ रहा है भाई हमने तो सुचा था कि देखने में मश्करे की मानी दोंगे लेकिन नहीं हटे-कटे लग रहे हो तुम्हारे साथ पढ़े हैं भाई नहीं समझे गया जिस लड़की के साथ तुम्हारी शादी होने वाली है उसके साथ फेरे लेने वाले असली दूले हैं भूमे गलती कर रहे हो तुम्हां आने से कबल तुझे हमारे मतालिक मालूमात कर लेना चाहिए था लोग अक्सर हमारे मतलिक जानने की कोशिच करते हैं लेकिन हमें लोगों के मतलिक जानने की आदत नहीं है जैसे ही हम यहां आएंगे तुम हमारे पीछे पड़ोगे ये बात हमें बकू भी मालूम थी इसलिए तुम्हें एक छोटा सा तारूफ कराने के लिए हम खुद यहां पर आगे हैं आज से तुम भूमे को भूल जाओ वो हमारी है इल्म है तुम्हें थोड़ी से तकलिफ होगी लेकिन कोशिश तो करो क्योंकि तुम्हारे पास इसके अलावा कोई रास्ता भी नहीं है चलता हूँ भाई भूमे का शोहर का बारा नहीं हो अरे नहीं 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 पेटा क्या हुआ प्यारे शहर में रहने वाला लड़का पीज़ा बर्गर खाता है उसमें ताकत कहा होगी यही सोच कर तुम उसे खौफ दिखाने की कोशिश कर रहे हो ना अगर असल में मर्द का बच्चा हो तो कुछ करके दिखाओ अपने दोस्तों को भी बुला लो फिर देखो पीज़ा बर्गर खाने वाला क्या करता है साब के बोटी बोटी कर दूँगा चलो भूमी आपने हमें क्यों रोका पिता जी भूमी के साबने उसे जिन्दा दफन कर देता इस वक्त अगर तुम कुछ भी करोगे ना तो भूमी के वालित को इल्म हो जाएगा वो तुम्हें यहां पर भढ़काने के लिए आया था भूमी के वालित के मरने के बाद वो हमारे चंगुल में होगा जरा सब्र करो ओहो दादा जी आईए दादा जी आपनी पोती की खुशी के लिए आपने जो ड्रामा किया है वो हमें बेहत पसंद आया लेकिन आपकी पोती की जिन्दगी तबाह हो जाएगी ऐसा आपने कभी सोचा है दादा जी अरे वहाँ पर क्यों खड़े हैं आईए ना दादा जी खौफ बेटा खौफ क्रिश्णा अगर तुम तश्रीफ नहीं लाते तो हमारी पोती की जिन्दगी तबाह हो जाती इसलिए ये खेल खेला हमने जब भी हम सोचते हैं तो कलेजा मूँ को आता है भूमी वो आकिकत में अपने नाम के मानिंद है उसके कलेजे में जवाला मुख्य उबलता रहता है बेटा उसके बाद भी वो किसी को एहसास नहीं होने देती भूमी ने हमें यहां के मुतालिक कबल पहले ही सब कुछ बता दिया है उसने आप के मुतालिक भी बता दिया है लेकिन दादा जी आपके फर्जंद को कोई समझा नहीं पा रहा है उन्हें समझ में नहीं आ रहा या वो समझना नहीं चाहते हैं अरे वो बेहत जिद्धी है क्या बता हूं उसको कोई बात समझाना और भैंस के आगे बीन बजाना एक ही बात है ऐसा हिम्मत वाला काम आज तक हमने कभी नहीं किया दादा जी यह आप क्या फर्मा रहे हैं हाँ जब तुम यहाँ आए थे वो गाव ये गाव दोनों के दर्मियान पुल दोनों के दर्मियान खंजर बाजी मार काट उन दोनों की मा यकीन न लग है लेकिन बेता सिर्फ एक है और वो हम है वो दोनों आप की ही अउलाद हैं? हाँ बेटा खेर छोड़ो हमारी दास्तान सुनकर तुम क्या करोगे अब तुम्हारी बात की जाए वही तुम्हारे वाले दफ्तर में कलर्क है बहुत गरीब है शहर में कुई जोपड़ पटी में रहते हैं देखो ये घर हमारा बनाय हुआ है तुम्हें फिक्र करने की जरौत नहीं है जब तक यहां हो आराम से रहो खर्च के लिए पैसे नहीं है तो फिक्र मत करना हम है ना पांच सो रुपे रखो ये खर्च हो जाए तो फिर हमसे मांग लेना हम तुम्हें देंगे लेकिन हमारी एक गुजारिश है इस जहनुम से भूमी की हिफाज़त करो बेटा दादा जी से पांच सो रुपिया तो एट लिए हो भूमी से कितना एट है हो एए यू तू यो आप जाकर जाल में फसा है बक्रा क्या पटा कि तुम नकली हो या फिर असली हो लेकिन हम तुम्हें यहां से भगाएंगे कि तुम कई की नहीं रहोगे अरे भाई हांत रहा कर गुफ्तगू ना करना मुह में जबान है कि नहीं यह गड़ी गैर मुल्की गैर मुल्की है तो क्या हुआ हमारे हाथ में रुखेगी क्या हाथ से कूद कर भाग जाएगी क्या एक घुसा मारेंगे तो नवावी निकल जाएगी इधर आओ नए नए पैटन की शर्ट चोर मजार से लाएगो या तो इस बात का इल्म अगर हमारे घरवालों को हो गया ना तो तेरा क्या हश रोगा इसका इल्म भी है घरवाले हमारी चान ले लेंगे भाई साब यह हमारी कमीज है एक घूसा देंगी ना तो सारी 32 सी मूझ से बहार न निकाल के महलने के बच्चों को दे दूंगा गोली खेलने के लिए याद रखना हां काफी सच्ते सवरते हो तुम अब तो इन सारी चीजों की ज़रूरत है नहीं क्योंकि तुम सिर्फ आज रात के ही इस गाओं के महमान हो कल मामा जी जैसे ही गाओं में लोटेंगे अरे हा मामा जी आज की रात तो गाओं में हैं ही नहीं सारा समान पैक कर लो सुबह होते ही गाओं से निकल जाना नजर नहीं आना समझ गए ना काफी वाहिद हैं यह इतना परिशान करने पर भी तुम फरार नहीं हुए निहायती बेशन किसम के हो तुम जल्दी समान उड़कर शूटिंग किस चीज की नौटेंगी की या खौफनाग फिल्म की दोनों की कर रहे हैं पूरी फिल्म कबले ही बन चुकी है हमसे भी जादा होश्यार मिल गया थे तुमको दिखाओ दिखाओ जल्दी दिखाओ चलो ठीक ठीक तुमको तुम्हारे खाटिर तुमई इस इताफा लाया हो जो निया रुखो जड़ा सब्र करो हमारी जान हमें एक पकरा मिल गया है मामा को एक पुट्टी पढ़ाब के सारे समीन जाइदाथ हमारे नाम कर देंगे जाइदाथ को पेच के तुम्हारे खाटिर महल करेंगे और यह तुम्हारी गैर मुल्की घड़ी तुम्हारे हाथ में अच्छ लगेगी भाई तुम क्या हमें बेवकूफ समझते हो हम डबल गेम खेलते हैं लेकिन यह क्या है डीवीडी है भाई जिस करमात की वीडियो आपने तोड़ दी वो इसमें और तस विस दीवडी भी है क्या बैब बंदर अभी से टाइटाइब फेस और कुछ दिखाऊंगे जिस्म पर कच्छा तो रहने दो थोड़ी तो इज़त बक्ष दो थोड़ी देर कबले तो तू बड़ी बड़ी डिंगे आख रहते हैं नहीं हम तो मस्करी कर रहे थे कबले आपकी नहीं नहीं की बात कर रहे थे क्षिताब हासिल नहीं होने वाला है आपने इतना बड़ा खिताब ने चाहिए यह बात तुम्हारे मूंझ से नहीं किसी और के मूंझ से भी लिक हुई ना एल्माय क्या होगा तुमारी ठीटर में रिलीज हो जाएगी हम बखूब ही स पापा भूमे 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 सबको इल्म होना चाहिए कि हम हकीकत के आशिक हैं इसलिए अच्छा लगा ना माशक को कोई इस तरह से बुलाता है क्या नहीं बुलाते हैं वो जो तुम्हारी दोस्त है ना वो तो ऐसे चीक कर बुलाती है उसे भी जरा काबू में रखना पड़ेगा ठीक है नाश्ता तयार है आजाओ अम्मा जल्दी से नाश्ता लाओ ना पेट में चूहे कुद रहे है अरे और भाईया आप तश्रीफ ले आए तश्रीफ रखिए नाश्ता कीजिए क्या भाईया खौब जदा हो या शर्मिंदा हो हम खुदी उल्जन में हैं यह आवाज अपने आप निकल रहे हैं शुक्रिया भाईया मैं तुझे आज दो पराठे ही तो क्यों सुनो यह चां स्क्राइव कर रही थी कि वह जीति-जाघ्ति देवी किया बॉल रहे है किसकी तौर्फ कर रही थी उनका नाम क्या था काला अच्छा कला वती तरो रोक में और तक क्लावति फूब्यंदा क्लावति नहीं देख लिया तब तक खाना यह पानी भी ठीठावार पानी किनन बसंद करेंगी यह तैशुदा है क्रिश अम्मा बसकरो अम्मा क्या हुआ वह कलावती फूफू हमी है तो आप ही वह साक्षा देवी भूमी के रहते आप यह नाश्ता प्रोस रही है भूमी भूमी अरे तुम रहने दो बेटा तश्रीफ रखो क्रिश कुछ नहीं तुम खामोश रहो तुम नोश फर्माओ हम तुमारे ले गर्म गरम पराठे लेकर आते हैं एक हमारे खातिर भी ले आना भाई आप कोई मामूली इंसान नहीं है हमारी थाली का डोजा तरकीब लगा कर अपने थाली में ले लिया आपने अगर हम आपको कोई नाम दे तो हमारे ज मालिक यह दोनों बैल्स जईफ हो गए हैं अब किसी काम के लाइक नहीं बचे इजाज़त दे तो इन्हें फरोख्त कर दें यहां कुछ लोग है जो बेकार बैठकर रोटिया तोड़ रहे हैं और यह जो खेत कर आया है तुम इन्हें फरोख्त करने को कह रहे हो जब ऐसे अ खराब करने के लिए फाल्तू की गफशप करने के लिए हम बिल्कुल सई जगें बैठे हैं आखिर तुम यहां भी क्या कर रहे हैं हमारा भी हक है सब कुछ आपस में बाट निया जाएगा आप लोग बगेर कोई काम किये आराम से बैठे रहते हैं तो हम सोच रहे हैं कि हम आप लोगों कि मैं फिल में शामिल हो जाएं एक से भले दो दो से भले तीन कबाब में हड़ी हम पर रॉप जानने लगा तो सारी दौरत तनहां हड़ाप लेगा हमें मिलेगा सिर्फ गास पूस इसे हम अपने जान में बसा लेते हैं क्रेश अगर तुम हमारे साथ मिल गए तो यहां पर तुमारी हमायत में हम दुनों हमेशा हाजिर रहेंगे और फिर जैसा हम लोग कहेंगे सबको मानना पड़ेगा ज्या कहते हो भाई साब हमने इसे नहीं बुलाया यह खूद हमारे दर्मियां आकर बेश शरम दर्मियानी लोग कभी किसी के नहीं होते हैं जरा ह तुम कहां हो बेटा वह हम परिंदों के दर्मियां है पिदाजी और हां इस वक्त हम मसाही मारा में हैं पिदाजी ओके गुड एक कृष्णा वहां नेशनल सफारी नाम का एक बहुत बड़ा जू है वहां देखने के लिए बहुत बड़े-बड़े और नायाब परिंदे है वहीं देखहा पिदाजी यहां हार कोई एक से बढ़कर एक है वहीं ना रह जाना आए भाए मिसी तू और रहना घरिखना अलवधा पिदाजी कृष काफी हमारे पिदाजी यह सोच रहे हैं कि इस वक्त हम दुनिया की सायर कर रहे हैं और एक तुम हो कि अपना इतना सा गा यह सब आसपास के सारे खेद बाग बगी सब कुछ सब कुछ हमारा है बहुत बड़ी जाएदाद है इस भूमी के दखल के लिए वह भूमी वाले फसाद कर रहे हैं यह सब देखकर तुम्हारे क्या किसी के वालित को भी गुस्सा आ जाएगा शादी लाइक लड़की को शादी से कबल घुमाने ले जाना यह अच्छे घर के संस्कार है दुनिया वाले कैसी कैसी बाते करेंगे इसका अंदाजा है तुम्हें और जिस लड़के से लड़की की शादी होने वाली है उसको घर से लाकर यहां बिठा दिया यह सुनकर तो बाहर ले जाने से कबल घर वालों से इजाज़त लेनी चाहिए इतनी भी तमीज नहीं है तुम्हें दोनों आशिक यहां दुबक कर क्यों बैठेहों आजाओ बाहर जाकर बाग बगीचे मेंगों कर आजाओ मामा जी आएंगे तो हम उने सम्हाल लेंगे यही काताना तुमन हमने ऐसा कहा था क्या तुमने ऐसा कहा था क्या पिता जी वो भाई साब ने जो कुछ कहा समझ दीजिए हमने ही कहा था मामा जी मालूम होता है गाल सुर्क होने वाला है अब तो यह सिलसला जारी रहेगा तुम्हें ऐसे मार खाने की आदत हो गई है क्या करूँ भाई साब आपको यहां से भगाने के लिए आपके कपड़े पैक कराने गया था हमें पांच मेड की महुलत दीजिए हम आपके सारे कपड़े अलमारी में सदा गते हैं भाई साब इस यहीं सेटल हो जाएंगे जान ले लूँगी कोई परिशानी तुम्हें याद कर रहे हैं एक काम करो तुम भी यहां पर भूमी के पास आजाओ ना बहुत मसाएगा क्या इरादा है यह हमारा आखरी साल है अम्तिहान के बाद वाल्दन से इजाज़त लेकर वहां आने की सुन रहे हो है कल पास के गाओं में शादी है हम में से कोई नहीं जा सकता और तुम लोगों के पास ताश के लाबा और कोई काम नहीं है इसलिए तुम दोनों दावत पर चले जाओ आते वक्त खाना भी बांध कर ले आना चल रहे चल जल्दी कर जल्दी यह चाचा जी किस तुम्हारे साथ हमें भी जाना पड़ेगा संबल कर रहना होगा क्रिश परशानी हो जाएगी यह कैसी बात कर रहे हैं यकिनन हम काम नहीं करते हैं पड़े-पड़े खाते रहते हैं लेकिन आखिर हमें कोई ऐसे दुदकार के सब्सक्राइब हैं तुम्हें तमीज नहीं है कितना काम पड़ा है आप लोगों को गुफ्तुगू करनी है तो अंदर जाकर कीजिए यह जो फर्मा रहा था ना फर्मा तो सही रहा था बेचारा लेकिन प्यार से हमारी बे इज्जत ही करके चला गया हूँ यह काम करता है ना तभी सर पर चड़कर बोल रहा है लेकिन एक आपके नक्षे कदम पर गया है आपका फर्जंद ऐसा कीजिए किसी दौलतमन शक्स की दुखतर से इसके शादी करवा दीजिए फिर आप लोगों की मानि दैश करेगा क्योंकि शादी की उम्रत तो उसकी गुजर चुकी है और कुछ रोज के बाद आप लोग भी नहीं रह आप लोगों से एक बात कहना चाहते हैं मिट्टी पर रिंगने वाला कीड़ा भी अपना फर्ज निभाता है जूठा खाने वाला कुट्ता भी अपने माली के लिए कुछ ना कुछ करता है वफादारी से उससे भी गये गुजरे हैं आप लोग लेकिन एक बात तो जरूर कह जाएंगे जब जागो तब ही सवेरा कहते हैं कि महनत ही मर्द की मरदानगी है कोशिश करके देखिए इस से बहतर जिंदगी होगी टोए रतन जी माली खेतों में यूरिया चुड़कना है ट्रैक्टर कहा है वो सब तो लेकर वो लोग खेत में चलेगे माली कौन गयें औरे और कौन आपके दोनों जीजा वो लोग खेत में गये हैं दोनों खेत में गए हैं दोनों दामद खेत में देखे मालिक दोनों जीजा जी आगे है कि हम दोनों ने खेतों में यूरिया डाल दिया है दो बोरिया और चाहिए बाजार जाओगे तो लेते आना थीक है जीजा जी बिजडी की मानी कड़कने वाला शबनम बन गया है अब फल की फिकर हम नहीं करेंगे सिर्फ मेहनत करेंगे आज से खेतों के जिम्मेदारी आप लोगी समालिये जीजा जी किसी तहवार पर हमने अपने घर वालों को इतना खुश होते कभी नहीं देखा और ये सब तुम्हारी वज़े से हो रहा है ये सब किसके लिए कर रहे हो क्रिश तुम्हारी खातिर भूमे तीन घंटे में तीन सो महमान आते हैं लेकिन उसमें तुम्हारा कोई नहीं है जैसे एक छोटे से काम के लिए तुम्हें मदद के लिए हमारे पास आना पड़ा उसी तरह कल की जिन्देगी में अगर तुम्हें कोई बड़ी परिशनी आई तो हम नहीं रहेंगे यही लोग रहेंगे घर का नाम है वरिंदावन लेकिन ऐसा मालूम होता है कि जैसे हुकूमत कंज की है तुम्हारी शादी का मामला हल करने में सिर्फ पांच मिनिट लगेंगे लेकिन उससे कुछ हासिल नहीं होगा सबसे बड़ी परिशानी तुम्हारे वालिद सहाब है लगता है उनको बदलना पड़ेगा वो नहीं बदलेंगे क्रिश यकीनन बदलेंगे आखिर वो भी इंसानी तो है दादा जी medium अब वेटा हुआ तुम भी पीओगे नहीं अभी नहीं परिशान होते हैं तब पीते हैं क्या बताऊं करिष्णा जब ऱैंफ का पी नहीं लीटेए हमें नीद नहीं लीटि नहीं आती हैसी क्या परिशानी है च्छे माह यहां हमारे बड़े लड़के के घर आये हुए छे माँ हो चुके हैं और आज यहां रहने का आखरी दिन है हमने किस वज़े से ये फैसला लिया ये आज तक दोनों लड़के समझ नहीं पाए राम और लक्षवन की तरह मिल जुलकर रहने के बजाए शैतानों के मानिंद एक दूसरे से लड़ते रहते हैं ये दोनों ये दोनों भायों के दर्मियान दुश्मनी का बीज बोने वाला वो रामेश्वर है और उसी के फर्जंद मेरी भूमी के पीछे हाथ भूकर पड़ा हुआ है हमारे यहां से जाने के बाद अगर हमें कुछ हो गया तो हमारी बिटिया का क्या होगा इनी ख्यालों से हम मरे जा रहे हैं उस शैतान के हाथ में हमारी बिटिया का हाथ चला गया तो फिर आखिर क्या होगा यही सोच कर बेटा, दोनों भायों को मिलाने की कोशिश करो दादा जी बहुमी, रोव मत बेटा, तुम रोव मत तुम बेटा, तुम्हारे वाले तुमसे बार बार एक ही बात कहते हैं कि ऐसा न सूचना वहां जाने के बाद अगर हमें कुछ हो गया, तो तुम्हें दुश्मने भुला कर वहां आना ही होगा क्योंकि तुम बड़े बेटे हो और इसी नाते, हमें मुखागनी, मुखागनी देने जरूर आना बेटा, जरूर आना चलते हैं क्रिश्ना, तुम यहां कैसे आ गए? आपने हमें बहुत कुछ सिखाया है दादा जी, और आज आप हमें ही तनहा छोड़ कर जा रहे हैं, आप हमें ही यकिनन छोड़ दीजिए, लेकिन हम आपका साथ नहीं छोड़ेंगे ऐसी बात नहीं है, हमारा बड़ा बेटा हमेशा तुम्हें वहां से भखाने के लिए सोचता है, अगर इस बात का इल्म उसे हो गया कि तुम हमारे साथ छोटी के घर आए हो, तो तुम्हें धक्के देकर घर से बाहर निकाल देगा हम फॉलाद से बने गेट हैं दादा जी, आसानी से कोई नहीं खुल सकते, खैर हमारी बात छोड़िए, लेकिन हमें आपकी पीने की आदत पसंद नहीं है, अगर आपके दोनों फर्जन देख हो गए, तो आप खुश हो जाएंगे न, सिर्फ खुश, बेंतहां खुश, बे सब ख्यरी पिता जी, आशिरवाद दूझे, आईए, क्रिश्ना, हम, है, है, हाज उट पहाड के नीचे आया है, बांदो इसके, है, है, यह तुम्हारे भाई का होने वाला दामाद है, जब भाई ही नहीं, तो दामाद कैसा, एक मर्दबाह यह मेरे हाथों से बचकर निकल गया था, तुम्हारा भाई इससे देहत नफरत करता है, रुख जाओ, क्या फर्माया आपने, तुम्हारे भाई को इसकी शकल से भी नफ इसे देखते उसको साप सूंग जाते हैं दुश्मन का दुश्मन मतलब मेरा दोस्त फिर उदर क्यों खड़े हो चलो तर शीफ ले आओ अब हुरानी जी बिता जी कृष्णा ये है हमारी छूटी बहु नमस्ते माजी नमस्ते ये भी हमारी जमात में हमारी दोनों बेटों का खांदान कब एक होगा बस इसी इंतजार में है ये हमारी बच्ची पिता जी हम खाना बनाने जा रहे हैं जाओ बेटी जाओ सुनो तुम यहां तश्रीफ लाए हो उन्हें इल्म है ऐसा कवी मुम्किन है क्या उड़ते परिद्दों के पंक गिनने वाला है वो अगर इल्म नहीं भी है तो खुद ही बता देना तुम तश्रीफ लाये थे और साथ में खाना भी खाया है प्रूमी वो इस घर के दुश्मन की तहलीज पर गया है वहाँ जाने से कबल उसे इस घर की काईदे कानून के मुटालिक इल्म होना चाहिए था वहाँ जाने कि उसकी हिंबत कैसे हुई तुम्हें इल्म नहीं है क्या जो भी इस घर के काईदे कानून को तोड़ता है उसके लिए इस घर में कोई जगा नहीं आए यह दिखावती नाराजगी है या फिर उस लड़के को निकालने का मंसुगा आधे अधा इस यह यह पापा कि गुस्से का इंतहान ले रहे हो मतलब तुम्हारे पिता जी को गुस्सा आया यह पर नाराज हो रहे थैं बात को समझो भूमिक यह इस घर का या तो चाहने वाला हो या इस घर का कोई रुकन होकर अगर उस घर में जाये तो इस घर वानों को गुस्सा तो आना ही चाहिए वरना दुश्मन ही कैसी हमारे वहाँ जाने से इन्हें गुस्सा आया मतलब हम इनके दिल में जगए बना चुके हैं कैसे जबान सिल्दीन की सही कह रहे हो और नहीं तो क्या तुम वहां क्यों गए थे क्रिश तुम्हारे दादा जी की खाते रहे हैं क्रिश का सारा सामान पैट कर दिया है बाबा जी आज यहां उसकी रहने की मुराद मुकमल हो गई आप कहें तो हम उसकी बोटी बोटी हमें यहां से दफा करने की बड़ी जलबाजी है तुम्हें हमारे जाने से खुश हो जाओगे कि अरे नहीं आपकी कसम बिलकुल नहीं भाई इस मरतबा आप बिना बताए घर से बाहर गयते यह बात हमने मामा जी को बताई ही नहीं थी च्या करे आदत से मजबूर है ना वादा करता हूं कभी गाउं वालों की बात में नहीं आऊंगा किसी की भी बात नहीं मानूंगा अगली मर्तबा सिर्फ आपकी बात मानूंगा हमें दो मिंड़ की मोहलत वहिने घराए भाई दीदी लड़के बदनाम नहीं होते बदनाम होती है लड़किया हम मान ही नहीं सकते अपनी भूमी को ही देख लो उसने क्रेश का कभी हाथ तक नहीं पकड़ा किसकी बदनामी की बात हो रही है भूमी तुम्हारी महबत की दास्तान का अगाज कैसे हुआ अब फिर क्या हुआ उस वक्ते चम चमाती गाड़ी आकर रुकी उसमें क्रिश था ए वो तो कह रहा था कि वो क्लर का बेका है हमारा मतलब है उस गाड़ी के बगल में एक स्कूटर भी था उस पर क्रिश बैठा हुआ था उस रोज हमारी पहली मुलाकात हुई थी उसके बाद व जैसे वो गिर गया क्या मोहबत में जिस रोज से तुम्हारा दीदार हुआ हमारी रातों की नींद गई है और रोज की तरह तुम्हें हमारे खौबों में आना होता है इसलिए मजबूरी में सोना पड़ता है हम मर जाना जाते थे फिर ख्याल आया तुम तनहा हो जाओगी बस इसलिए जिन्दा है लेकिन तुम्हें इंकार करोगी तो हम इसी वक्त अपनी जान देतेंगे प्लीज वरोज मेरी दीदार को आता था इसलिए मैं रात हो ले उसके बाद क्या हुआ अब बहुत होने की बात क्या होता है आप लोगों को इल्म नहीं है क्या अरे बापरे बापरे बाप कैसी लूट खासोट मची हुई है क्या खास खबर है दादा जी बेटा इस कलिग में पैसे की कोई एहमियत नहीं है टाटा बिरला दिवालिया हो गए गया अरे ऐसा ही एक शक्स है देवेंद्र दुबई में चार हजार करोड का गवन करके एक स्टील अरे उस रोज तुम्हें पांसो रुपए दिये थे ना चलो इजट से वापस करो कैसे पांसो रुपए ये कहां की शराफ़त हुए मतला क्या बात है पिता जी कैसे पांसो रुपए एसी कोई बात नहीं है पिटा हम यह फर्मा रहे थे कि अगर यह हमें शत्रंज में हरा द सब आपके महरबानी है मालिक क्या तालीम ले रहे हो एंबिये कर रहे हैं बड़े भाई तुम कैसी तालीम ले रहे हो इसका इल्म तू मुझे नहीं लेकिन तुम्हारे वालित के चेरे से कभी मुस्कुराहट गायब नहीं होनी चाहिए ठीक है भाई खाना हो गया ठीक है ठ पिताजी को वहां से यहां आपके पास भिजवाया है उन्हें के बावजूद हमें घर से बैजजद करके निकालने वाले को हम अपना भाई कैसे माने भाई ऐसा होता है रिष्टेदार घर खानदान होने के बावजूद हम यतीमों से जिन्दगी जी रहे ये कैसे भूल सकते हैं आख चल रही है हमारे सीने में हमारी बीबी जब इस घर में बहु बन कर आई थी तब फूले नहीं समा रहे थे लेकिन जब वो देहली इस पर पहुँची तो उसकी आरती उतारने के लिए एक खातून तक नहीं भेजा उस जालिम ने जहरीला नाग है वो हमारे सामने उसका जिक्र नहीं करना इस दुनिया में हमारा सुख दुख में साथ देने वाली हमारी बीवी है छे मा में हाल चल पूछने वाले हमारे साथ रहने वाले पिता जी हैं अच्छे बुरे वाक में सहारा देने वाला पुरा गाउं है और कोई नहीं है बाई वो इसी बस में जा रहा है सासुर्जीतों से बगवास करके वक्त बरबाद कर रहे हैं उसे वहीं काट डालो ये दोनों गाओं के धर्मिया के दुश्मनी लगनी चाहिए अहे अरे कि लोना नीचे गिर गया परसे नीचे कि हो है अहे अहेכशको कि रहत हैं अाहे आना में आहाहा! आहिए। आना में नीचे अश् को अश्टा कि अख़ग हाँ को कि भाउ कि अवा हलो कि लग लेज़ जब समझारे समझारे कर दो ठूटे गया है तो बुबाँ तो अ कर दो दो पौट जार खूब अ AwwO ओओ पुबाँ उर बुबाँ पुबाँ वैад रहे जब ओिन हो एक करती है से उन análise कह जा है तरहाफैं व कर दोपने कि अखे है उन थेक लगा झाली। ऐन्यदों दियंदों गाली पीछे ने तो मार डालेगा वो पीछे खाई है रास्ता नहीं है बिना मौत के मर जाओगे खाई है तो भी बचले की गुल्जाइश है तूचाद टूचाई पालेगा तूचाई पेए सुझ झाल आपी, आपागा लुए अंता है झाल दोसा बांगी है वर कि व कतलु कर दुर और दुराई िना सब्ड़न इन्मा करा अलो रुऍक़ झाल! किस ने कोशिश की तुम्हें मारने की मुम्किन है आप ही हो आप की मर्जी के बगएर यहां पत्ता भी नहीं हिल सकता हमें अच्छे से मालूम है इसलिए हमें ऐसा लगा था कि हम पर जो हमला हुआ था उसमें कहीं न कहीं आपका हाद जरूर है वैसे तुमें हमारे मुतालिक काफी कुछ हिल्म हो चुका है लेकिन इसमें हमारा कोई हाद नहीं है भूमी की इफाज़त तुम ही कर सकते हो अपनी कीमत बताओ आपको अपनी दुक्तर के लिए जो महुबत है उसकी जो कीमत है वही कीमत है अपनी भूमी के तरह हम तुम्हारी बातों में नहीं आने वाले है और नहीं उसकी शादी तुमसे करवाएंगे इसलिए यहां से जाने में ही तुम्हारी भलाई है लेकिन भूमी तो हमसे महुबत करती है जोकि वो ना समझ है वो भी आप पर ही गई है लेकिन हम अपना वादा नहीं तोड़ेंगे आप कुछ भी कर लीजिए तुम पर हमला हुआ इसका इल्म भूमी को हर्गिज नहीं होना चाहिए नहीं है जयनाव आप हमेशा कहते हैं की हम है ना हम है ना हम है ना आज के बाद से यह मुकालमा मशना होना चाहिए करेश कle गरेश करेश तुम पर नहीं हुआ है हमारे hayır नहीं करवाएं की मानिन बात ना करो भूमी नहीं की कृष्ट फेल अब तुम चले जाओ प्लीस हम तुम्हारे साथ खड़े हैं इसलिए तुम्हें हिम्मत थी और तुम यहां पर आई हो वही हिम्मत हमारे बगैर तुम्हारे अंदर देख लेंगे तुम किसी की बात क्यों नहीं मानते क्रिश देखो यहां कोई नहीं बदलेगा मालो सब कुछ बदल भी तो भी हमारे वाली पसंद नहीं करेंगे यही बात तो हम भी चाहते हैं भुमी तुम्हारे पिदाची को बदलना ही पड़ेगा लेकिन हमसे शादी कराने के लिए नहीं तुमने तो का धना हम उन्हें पसंद आ गये तो तुम्हारे घर वाले नहीं मानेंगे फर्स करो कि हम उने पसद आगया है और यह भाप ऐसा हुआ तो सहाली हमारा सरकलम कतेगी ढोटाय, भीचाव, बीचाव बढ़ो हमे, जोटो ने, ने जोटो ये उस गाओं का है हमारे गाओं के दड़की को भगा कर ले जा रहा था ये तुम भे इससे मोहबत करती हो क्या करती हो क्या तो ये बात अपने घर वालों से बताने की जगहा तुम लोग यो फरार क्यों हो रहे थे तुम लोग उस गाओं वालों से इतने नफरत क्यों करते हो दो भाईयों की आपसी रंजिश को पूरे गाओं में पहला कर उस दुश्मनी की आग में रोटी सेकने वाले तुम्हारे जैसे खुदगर्ज इंसान को इंसानियत के रिष्टे की समझ नहीं है तो फिर मोहबबत के रिष्टे की क्या होगी खुद से पूछो कि कितने किरेवए इंसान हो तुम जैसे इंसान अपने खुदगर्जी को पूरा करने के लिए किसे भी इंसान के कुर्बानी दे सकता है चाहे फिर वो तुम्हारी वा अगर मार्द है तो रूबरू आजाओ चाहे पूरा गाव एक साथ हो जाए हम इस लड़के के साथ हैं जिसे अपने जिन्दगी प्यारी ना हो वो आगे आए एक मरतबा हम जो फैसला ले लेते हैं उसे मुकमल करते हैं ताकत है तो रोक कर दिखाओ हुआ हमारे गाव के लड़के पर उन्होंगोंने हाथ डाले यहिए प्रवी यह क्या हो गया तुमने क्या कर दिया तुम्हारे साथ ऐसा क्यों हुआ इसके जिस्म पर लगे एक जखम के बदले उन लोगों को अपने हाथ पैर गवाने होंगे इस लड़के की इस हालत के लिए सिर्फ वो लोग ही नहीं आप भी जिम्मेदार हैं तो उसके लिए आप क्या करेंगे आपना सर कटेंगे पैर कटेंगे या फेर पूरा जिस्म काट डालेंगे आप खुद को लड़के का बड़ा भाई मानते हैं इसलिए आपको इसकी हालत पर बहुत तकलिफ हो रही है ना लेकिन इसकी असली बज़े मालूम है इसने जो इज़्जत और प् जैसे हो रही है तो इससे सजा देने का हग भी सिर्फ आपको ही है बड़े भाई के तौर पर आप इसके मुहबत दिलाएंगे या फिर इसके मुहबत के दुश्मन बनेंगे फैसला आपके आतमे हैं जनाब नहीं नहीं इस घर का तमाद बनने की एक भी खास्यत नहीं है उसमें क्या सोचकर तुमने उससे मुहबत की तुम्हें उसे भूलाना पड़ेगा इसी में तुम्हारी बेहतरी है आओ आओ बस तुम्हारा इंतिजार कर रहे थे अपने आपको सबस्ते क्या हो तुम अपनी मरदान की दिखाने के लिए तुम्हें यही घर मिला था पचीस सालों में जिस घर की कौई इड भी ने हिला सका उस घर में आके तुमने उस घर की नीव हिला डाली खुद को समस्ता क्या है तु तुम इस घर में हो इसलिए तुम्हारी सांसे चल रही है नहीं तो कब का तुम्हारा खेल खत्म हो गया होता तुमसे हम इतनी नफरत करते हैं फिर भी तुम बेशर्म कितरे इस घर में पड़े हो क्या वाकई में तुम्हारे अंदर शर्म हो हया नहीं है छी तुम्हारी मीठी मीठी बात और मासुम शकल से मेरी दुखतर बहग गई है लेकिन इस घर में दमाद बनने के लिए सिर्फ उसकी पसंद ही काफी नहीं है इनको पसंद आना चाहिए, इन सब को पसंद आना चाहिए हमें पसंद आना चाहिए! इतना ही नहीं! पुरे गाओं को पसंद आना चाहिए! लेकिन तुम किसी को पसंद नहीं आए! कान खोल कर सुन लो! हमारी दुखतर और हमारे घरवालों पे सिर्फ हमारा ही हुकम चलता है! इस घर के इस्जत को बचाने के लिए जिसके अंदर हिम्बत होगी वही इस घर का दमाद बन सकता है तुम्हारे जैसा नाइट नहीं मस कीजिए हाँ बहुत हो गया बाई साब इनके रिष्टे के मुतालिक हमारी और सबकी क्या राया इल्म है आप सिर्फ नफरत की बात करते है प्यार क्या होता ये सिर्फ हमें ही मालूम है अपनी दुख्तर के हाथ पीले करके उसे खुशी से जिन्दगी बसर करने देना नहीं चाहते लेकिन हमारी गलतियों को सुधार कर सही रास्ते पर लेकर आने वाला अक्लमन और खुशा लड़का है ये इसके अंदर क्या-क्या खुबिया है आपको अभी तक कोई इल्म नहीं खुबाजी वो आपसे बड़े हैं आप ऐसी बात हैं किसको बड़ा कह रहे हो इनके जैसे लोग बड़े नहीं हो सकते इनके पास दिली नहीं है क्या हुआ मुझे आवाज नहीं निकल रही है मुझे भी घड़ से निकालना है आज तक आपकी रहम पर ही जिंद्धी बसर की है अब अगर निकाल भी दिये तो मेहनत करके जिंदी की बसर करने की हिम्मत हमें भी आ गई है और ये हिम्मत देने वाला मालूम है कौन है ये कृष्णा ऐसा है ये लड़का क्या बाई साब आपके पैरों की जूती थे ना हम लोग हम लोग तो इस देर के दमाद हैं पड़े खाते थे लेकिन घर तोड़ने की कोशिश कभी नहीं की आपके दोस्त रामेश्वर ने और उसके बेटे को दमाद बनाओगे लेकिन ये घर यानि कि वरिंदावन को अगर कि किसी ने बचाया है तो वो कोई और नहीं बलकि ये क्रिश है और आप इसे घर का दमाद बने के लायक नहीं समझ रहे हैं बड़े भाईया भूमी जिस लड़के की महबत पर रैतबार करके आपके पास लेकर आई थी उसको हम भी नफरत को बुला कर प्यार करने लगे हमारे प्यार का सबक दिलाने वाले क्रिश को हम कभी नहीं भुला सकते aus बड़े भाई आपकी बात से हम और पूरे गांवते हमेशा मुतफिक होते आघ आ रहे हैं जनाब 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 इन लोगों की बातों को आप दिल पर नहीं लीजिए जनाब जनाब ये हमारे जैसे नालायक की बातों में आकर आपको कुछ हमें तुम्हारी कोई भी बात नहीं सुननी नलायक तुम नहीं हो, हम हैं अपने बच्ची की महबद की हमने कदर नहीं की उसकी पसंद को पसंद नहीं करता हूं, यह सब जूट है हमें बहका कर इस बात के लिए मजबूर किया गया था ताकि हम तुम्हारे खिलाफ रहे तुम किसी को पसंद नहीं हो, हमें पसंद नहीं हो, ये बात मैं बार-बार क्यों कह रहा था मालूम है, हाँ? वो प्रितम कभी भी तुम्हारी जान ले सकता था, इसी डर से कहता था इसलिए हमें चान बुच किया ड्रामा करना पड़ा भूमी जब दो साल की थी, तभी उसकी वालिदा उसे छोड़कर गुसर गए अब मेरी जिन्नगी का सिर्फ एक ही सहारा है और वो है मेरी कुडिया यही है, यही है मेरी जान यह हमसे कहें दूर रह चली जा, इसलिए हमने इस पे पाबंदी लगाई अपनी सखी बेहन को अपनी नजरों से दूर नहीं रख सकते थे हम इसलिए सब को अपने पास रखा अपनी बेटी की महबत मुखालफत करने के लिए हम हिटलर की शकला तयार किया और ये सब हमने इस दर से किया कि कहीं हमारी दुखतर हमारी नजरों के सामने से दूर ने चली जाए इन लोगों को तुम्हारे खिलाफ खड़ा करके तुम्हें भगाने के पूरी कोशिश किया हमने लेकिन हम हार गए और तुम जीत गए तुम अपनी मुखबत को हमसे मिलवाने के लिए लाई थी ना आज हम तुम्हें उसे के हवाले कर रहे हैं यह हमें बेहत पसंद है यह हम तुम्हें पसंद है हाँ बुलो मतु खृष आई लव यू आई लव यू आई लव यू वो तो हमें मालूम है आगे बुलो बापरे अब जाकर कहीं हमारी परिशानी हल हुई क्रिश एक अच्छी खबर है हमने घरवालों को सब बता दिया है वो राजी हो गए है हां तुम्हारे घरवाले राजी हो गए हां हमारी चांद हां हमारे पिताजी हमेशा कहते थे कि जिस लड़के से तुम महबत करती हो उसे एक मरतबा मिलवा दो और हम हमेशा अपने पिताजी की बात को टालते थे पर अब बहुत हो गया करिश अब तुम यहाँ से चले जाओ अगर हम अभी यहाँ से चले गए हैं तो तुम्हारा पूरा खांदान हम पर 420 का तमगा लगा देगा और जरा सोचो तुम्हारे खांदान ने हमारी हकीकत के मुतालिक उजागर कर दिया तो तुम्हारे पिताजी पर क्या गुजरेगी? जरा गौर फर्माओ इस मुतालिक वो हम पर एद्बार करने लगे हैं इससे कबल की बात आगे बढ़े चलो उनको हकीकत बता देते हैं क्या? हमारे वालिद से? हाँ अगर हम लोग हकीकत बता देंगे तो उनको ज्यादा तकलिफ नहीं होगी चलो हम आपके फर्जंद को अपने घर का दमाद बनाना चाहते थे लेकिन हमें अपसोस है कि भूमी आपके घर की बहु नहीं बनाएगी जालो कबला आपने वादा किया था अपने वायदों को क्यों भूल रहें अभी भूमी क्या उस लड़के के साथ खुश रह पाएगी जिस लड़के को वो पसंद करती है उसी के साथ वो खुश रह पाएगी और उसी की खुशी में हमारी खुशी है ये है भूमी की पसंद क्रिश्ना इनकी खुशी के दर्मियान दिवार बनना एक वालिद को शोभा नहीं देते हो सके तो हमें मुआफ कर दीजिए हमें आपकी दुख्तर को खुश रखने के लिए क्या करना पड़ेगा ये फरमाईए उसे भर पिट खाना खिलाऊंगा उसका पूरा बदन जेवराच से भर दूँगा ब्याय के बाद आपको एक दर्जन बच्चों का नाना बना दूँगा इतना काफी है या फिर अपने पालतू कुट्टों से उसे नुच्वाना पड़ेगा हमाज तक तुम्हारे आगे पीचे पूछ रुलाते थे पालतू कुट्टे की मानिन तुमारी वफाधारी की भूमी हमारी हो जाएगी इसी उम्मीद में अगर तुमने उसका हाथ हमारे हाथों में नहीं दिया तो फेप्राप पूए हमारे सर पर जो सवार है वही हमारे सर पर भी सवार है देल कर रहा है तुम्हें खड़े खड़े चीर डाले यहीं पर फिर कभी इस घर के रुकन पर हाथ उठाया तो नोश फर्माने के लिए तुम्हारे हाथ नहीं बचेंगे तुम्हारे फरजन ने हमारी गिरेबान पे हाथ लगाया और तुम खामोश तमाशबीन बने हुए थे आज हम समझ गए कि अपने और परायों में क्या फर्क होता है और इस बात का एसास इसने करा दिया आज तक हम सोचते रहें कि तुम्हारा फर्जन दी इस घर का दामाद बनेगा लेकिन अपकान खौल के सुन लो आज से ये बनेगा हमारे खांदान के इज़्जत का निगहबान और यही बनेगा हमारा दामाद हमारा वारिस आज दीन में सांप पालने की कोशिश मत करो एक दिन वो तुम्हें ही डसेगा अब खामोश तुम्हारे जैसा शैतान के जानेगा तेरी ही बातों बे आके हम अपने खून से नफरत करने लगें सगे भाई को अपने घर से निकाल दिया वालित कभी बठवारा कर डाला आज हम समद्गे कि हमने क्या क्या खोदिया तेरे जैसे मन्हूस की बज़े से अब हम खुद जाएंगे अपने भाई के पास और उसे मना के यहां ले आएंगे जिस घर को तुने तोड़ा है उसे हम फिर से चोड़ेंगे क्या हो गाड़ी निकालो आओ क्रिश्य आओ क्रिश्य क्या है तुम्हारे रुबरू दुश्मन नहीं भाई खड़ा है हम इन लोगों को अपने साथ ले जाने के लिए तश्रीफ लाए है पिता जी हमारे भाईया आए है हुआ है तशिफ लाए रुख जाओ भाईया हमारी दुख तर आ रही है भाईया आपने इसे कभी नहीं देखा हमारी आखों का नूर है मधू हमारी खातिर सब कुछ है क्रिष्णा आजाओ मधू यह क्रिष्णा है भाईया का होने वाला दामाद हाई क्रिष हम मधू भूमी हमारे भाईया की दुखतर भूमी इस हीरे को कहां से तलाश कर लाई है मालूम नहीं सौ फीसदी खारा सोना ही यह देख रही हो ना यहां से खुशी का सारा महाल सब इसी की वज़े से है क्रिष्णा अगले गुरुवार को तुम्हारी और भूमी की मंगनी का मुहुरत है अपने घरवालों को एक खुश खबरी आज ही दे दो बेटा हम चाहते हैं यह लेक काम जल्द से जल्द पूरा हो जाएं तुम्हारे जैसे दमात किस्मत वालों को मिलता है क्रिष्णा अपनी वाल्दैन से राप्ता करों जाओ यह ठीक नहीं होगा क्रिष अब जिसे मदू की शादी होनी चाहिए उसे हमारी शादी हो रही है हम किसी का दिल नहीं तोड सकते हम पिताजी से सब कुछ कह देंगे क्रिष अब ही अगर ऐसा कुछ किया न तो तुम्हारे साथ-साथ मुदू की शादी भी रुख जाएगी तो फिर इस मंगनी को कैसे रुखा चाहे तो दिखावे के लिए शादी कर लो सेटिल्मेंट का अ फिर खेल रही हो तुम दोनों रिष्टेदारों इसका इल्म नहीं था क्या अरे लड़कियों का इस बात का इल्म कबल होता कि तुम दोनों मैसूर की महारानी हो कहां से तुम दोनों हमारी किसमत में आ गई एक मिनट फर्माईए पिताजी क्या कर रहे हो तुमारा दौरा कैसा है तुम मजे करे हो न कपड़े उतार कर नंगा नाचने का दिल कर रहा है पिताजी सही में हमारा मतलब है कि ठंड इतनी है कि गरम कपड़े बहुत पहन लिए और पसीने से सराबोर हो गये है बस इस वक् नाइकर आफ बल्स पर हैं पिताजी समखाल कर वहां बिन्मौसम बरसात होती है बचा फरमा रहे हैं पिताजी इसलिए इस वक्त हम दो क्यामत के दरमिया फच गए हैं आप कहा है पिताजी हम अभी आपके पास आ जाएंगे अरे क्यामतों के दरमिया हो तो चुडmee कर क्यों से करने में दिक्कत नहीं है तो फिर एक काम करते हैं जैसे तुम भूमी के नकली आशिक बने हो वैसे मामी डाड़ी भी मिल जाएंगे एए ऐसे वायात तरकी में तुम्हारे दिमाग में कहां से आ जाती है बताओ अपनी जिंदगी को काफी डीसेंट और सीधे तरीके से जीन तुम्हारे पिताजी है या कड़कड़ाती बिजली हम भी देखते हैं बुला लो यह हमारे वालिद और यह हैं अमारी वालिदा जी मामाजी आपने वाली से कितनी मुहबब्द है तुम्हें आपको इतिला किया वागेरी आ गया ते इसको भी जाते हैं पिदाजी बॉड़ी सेंथी इसने कंफ्यूजन हो गया कैसी हो मेरे लगते जिकर्व और एक्टिंग ना करो वरना राज को जाएगा वह भी तुम्हारी जैसी आउलाद का आप खैरिया से तो हैं ऐसे सवाल आज से मुझे कोफ्ट होती हैं हम तो यह आपने बेटे से बिलने आएंगे आई और यह होने वाले अससर और यह लड़की के भाई काल सुर्ख हो जाएगा आपके पिता जी इनके भाई कर लिजे कोई किसी का भाई हो सकता है हमारी तरह ताकतवाल जिस्म है जिन जाते हैं ऐसा कुछ नहीं है सुबह सुबह दो-चार अफ्राद का सर कलम करके दिन की शुरुआत करता हूँ हम भी कब यही करते थे अब छोड़ दिये हैं संधन जी आप कुछ नहीं कह रही है वो गलत यह हमारी कोशिच कर रहे हैं देखो हम इसकी कैसे बैण वजाते हैं आपकी जवान हो चुकी है ना हमारे फर्जन की तरह कोई हो तो उसकी विशादी करवा दीजिए ऐसे क्या देख रहे हैं अपको दात तुड़वन है क्या दिमाग मिला आपको जबरदस्त बेटा से ब वह किसे मोहबत करती हो और शादी करना चाहती हो तो से भी यहां बुला लो मधू तुम दोनों की शादी एक ही इसाहत हो जाएगी उसे बुला लो बैटा बात है कि वो हमसे नाराज होकर कहीं चला गया है पिदा जी अगर वो हमें पसंद नहीं आया तो हम उसे ठुकरा सकते हैं लेकिन से नाराज होकर जाने कि उसकी हिम्मत कैसे हुई ठीक नहीं किया उसने यह उनका खांदानी मामला है तुम देवदास के उबने हुए हो है चला चलो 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 बोलाजे जो मैंने बोला वह समझ गया ना है हाँ शहर में एक लड़के ने हमारी दुखतर को धोखा दिया है मधू के कॉलेज में जाओ और इल्म करो कि वह कौन है और दो गोरिल्ला तेलिया क्या करने आयो और कर रहे हो इस घर की बच्ची की शादी पर तुम क्यों मश्विरा दे रहे हो अमें क्या समझ रहे हो अवार्ड विनिंग अदाकार है हम हम क्या तुम्हें कोई मस्खरे जैसे लग रहे हैं ऐसा जा रहा हूं इसक्रिप्स से अलग आपटाजी यहां चल रहा है हमें इल्म नहीं लेकिन हम जानते हैं कि हमें क्या करना है अगर गलती से हमने राज खोल दिया तो क्या होगा ये तुम्हें भी पता है तो जड़ा खामोश रहो अब तुम हमारी गिरफ्त में हो चाहूं तो तुम्हें चुप कसल सकता हूं माफ कीजी अंकल जो हमने कहा वो भूल चाहिए आपको जैसा करना है किजिए हाथ नीचे वह अंकल कैसा अंकल सौरी पिता जी यह पेटर है पिता जी जाकर मश्क करो जाओ हम आपको देख रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि खुद को आईने में देख रहे हैं सच कहीं तो हूँ बाहू है ना भाईया शुरू शुरू पर लगता कि सब कुछ हमारे हाथ में ही है लेकिन अचानक सब भाई के हाथ में चला जाता है यह लंगूर कॉन है इसे कितने खरीद डालाइ हो चैनल अरे उसने उसका बोसा लिया है अबे उन दोनों करिष्था मोकालवर हो गया है मसे करने जो ना बाहीं वाली ने दिया हो जो ठीक ता पर दाहीं वाली ने लिया है नजर आता है तुँ गाड़ी चला है तो झालाल है किया होने वाला हमारा दिल बहुत घब्राना रहा है वह सब यानिप लेटर हैं थाइप था मत खेलो भाई का लेकिन अवह परिशानी Bye Going हो जाएगी हो बोल बच्चन दायां बाया चोड़ो और यह बताओ कि तुमने शीशे में बोसा लेते किसको देखा हमें तो शीशा में मदू जैसी नजर आई थी नजर आया था तो फिर वही होगी अरे यार बड़े मामा की दुखतर तो ठीक थी चोटे मामा की दुखतर को क् करें हमें पूरा यकीन है कि तुम उसे अच्छे से मैनेज कर लोगे इतना ज्यादा यकीन है क्या यकीन ही होता है चलो आओ यह कैसा यकीन है तो अरे यह पुरा ना फैशनी चलेगा शादी के लिए कितनी जोड़ी पुशा के चाहिए दो जोड़ी सुनो बैगम कम से कब 20- लेकिन बात हमारी तरह करते हो तो जाओ बैटा मा देखिए तो दूसरी मा देखिए ना अरे तुम चिला क्यों रही हो मैं तो यहीं खड़ी हूं और देखिए ना मा यह रंग कैसा लग रहा है मुझपर रंग तो बहुत ही खूब है लेकिन तुम पर अच्छा लगीगा हम कुछ शक है क्रिश तुम इससे गुफ्तुगू कर रहे हो जैसे कबल से जानते हो ऐसा तो कुछ भाई के अदा ही ऐसी है भाई जबर दस्त है कोई बात छुपाते नहीं है फॉरान अंदर से बाहा निकाल देते हैं इस जरा सी बात के लिए भाई को क्यों तकलीफ दे रही ह अब ही बता देते हैं मधू यह साड़ी तुम पर हर गिस अच्छी नहीं लगेगी चुड़ायल जैसी नजरा होगी किसी के साथ अच्छाई करने जाओ तो खुद के साथ बुराई हो जाती है इसकी हमें उमीद नहीं तुम दिल पर नालो ऐसा ही होता है जाने दिख छोड़ो ना पुरा मत मारो अब मेवकुम कहा रहा गया तू जल दिया पिदाजी यह ले पकर आजमाकरा आपके फरजंद के कपड़े आप क्यों से लिट कर रहे हैं हम काफी सक्त वालिद हैं सरासी चूट दे दूगा तो सर पर चल कर पिशाप करेगा नकरा करेगा तो पूरे शहर में नंगा घुबाऊंगा तूम जाओ जो जाओ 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 दिखना पड़ेगा क्या हो रहा है तुम्हा कैसे क्यों हम साड़ी में अच्छ नहीं दिखते सर्च जदीद पोशाप में अच्छ दिखते हैं अंदर कैसे लेखंग क्या है ऐसे क्या हो गया इसई चल रहे फिर भी पसी नहीं कल नहीं है स्वरी आप यही रुकिया हम अभी आज्मा कराते हैं और आप आज्माने जा रहा एं अब समझाए ना अंकल कि एसी चलने के बावजूद हमें पसीना क्यों आ रहा था यहां यह सब क्या हो रहा है मुझ सब जानने की कोशिश मत कीजिए वह पूर सुकुन सिर्फ नजार आता है नस्दीक जाओगे तो हजार वोल्ट का छटका लगेगा बेहत खटरनाग है तुम तुम दोनों यहां पर हाजिरो जब तुम दोनों यहां पर हाजिरो तो भाई भी आही जाएंगे आ जाएंगे आ जाएंगे चाहें वो कहीं भी हो जरूर आ जाएंगे कि अभी तक तो नहीं गया भाई पर आम उसे छोड़ेंगे नहीं उसी के लिए तो गाड़ी में बैठकर इंतिजार कर रहा हूं जैसे उसकी गाड़ी निकलेगी फॉन करके आपको खबर कर दूँगा कि अभाग क्यों रहा है जिसका इतनी दिर से हमें इंतजार कर रहे हैं उसका इंतजार करना बेकार है बगर आवाज आए इन लोगों का कैसे निप्टा दिया भाई नहां पीजार कर दो का बेकार को अभाई अवो डुब दो प्रफिस्तारी लिती हाँ झाल झाल भाई मुझे एक छोटी सी उलजर है हम लोग जितने आये थे उन मेंसे एक कम है क्या हुआ मिल गया वो बदमाश हम तलाश रहें मिल जाएगा भाई एक काम करो उसके वालदेन को यहां उठा कर ले आओ वो खुद ही आजाए रहा हाँ ठीक है भाई और यह भाई यह रहा हो यह हमारे होने वाले संधी ऐं इस्जत से पेश आओ माफ कीजिए संधी गलती हो गई जणाब ताश्रीफ रखिए संधी कह रहे हैं यह सब क्या है बेटी मधू आपने बुलाया पिता जी आपने इसब क्या माजना हमें तु कुछ समझ नहीं आ रहा है बेटी इनका ही लड़का है न वो जो तुम्हें दगा देकर फरार हो गया था हमारे बेटा दुनिया की शैर पर गया है आहा है दुनिया की सेर पर गया है वो चाहे अमेरिका जाए आली बाग उसके आने तक तुम लोगों को यहां बगीचे में आप पोशी करनी होगी अपने फर्जन को जरा बुलाईए यह लोग भी देखें आप ऐसन जी फर्माइए पिता जी अजये पुमारे चोटे सब्सूर जी के सम्दी आए हैं उन्हें नमस्थे करो अचा अचा एक अट क्रिश्न ये क्या कर रहे हैं यही हमने तुम्हें से आप तक वांते हैं वोफलिस हैं लेकिन उम्र में हमसे बड़े हैं नमस्कार करो यह क्या पिदा जी बगार बताए आप तश्रीफ ले आए एक बार इत्तिला तो कर देते तुम तो जुनूबी अफ्रीका की बर्फीली वादियों की सहर पड़ थे ना इसलिए तुम्हें परिशन करना वाजिब नहीं समझा यहां कर दूसरे ममी पापा को सेट कर लिया हमसे प्यार नहीं करते माफ कीजिए माफ कीजिए बस चोड़ा सा जूट बोल दिया है देखिए बच्पन में आपने कई मर्तबह ऐसी शरारत करने के बारे में सोचा होगा लेकिन नहीं कर पाए आपके हिससे कि हमने कर दी बस इतनी सी बात है क्रिश इतनी दूर तुम क्यों आए यही सब हुआ था मम्मे यह क्या हो गया मदू ज़रा देखो तो तुम हो अंकल भूमी हमारी एक छोटी से गलती की वज़े से आप लोगों को इतनी परिशानी हुई आप लोग हमें माफ तो कर देंगे ना अगर तुमने गलत कदम उठाया होता तो हमारा बेटा कृष तुमारा साथ कभी नहीं देता हमारे बेटा कभी भलत का साथ नहीं यह हुए ना मम्मी वाली बात यही बात पिताची को भी समझाईए ना वो तो हमारी जानिब देखते भी नहीं है यह घर इतना बड़ा है कि इंसान चलते चलते ठच जाता है यह साड़ी देखे ना पैसे संदीजी ने दिये थे मुसीबत पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही है ऊपर से यह दो नमूने यह कैसा पोशाक पहना हुआ है आप लोगोंने क्या बताओं पोशाक बदलने का मौका नहीं दिया जबरदस्ती खीच लाए ना आप देखो तुमने हमें किस हाल में लाकर ख़ड़ा कर दिया है अहलो हलो हरे बापरे कोई फोन आये बगर यह हेलो हेलो क्यों कर रहा है यह स नहीं कहीं देखा है कहां देखा है है याद आया पिछले साल महा मंदिर के मेले में पिछले साल महिं इसी साल इसी साल अरे इस साल तो अभी मेले का भगती नहीं हुआ है यह जईफी मेरी आदास्ट भी ले जाएगी छोटे हां भाया जैसे हम लोग एक साथ बैठे है न यह सब हमें किसी ख्वाप की मानिन लग रहा है हां यह लड़का अगर कब ला गया होता तो हमारे दिलों का फासला कब का मिठ गया होता बजा फर्मा रहे हैं दामा जी कुछ भी हो लेकिन आप काबिले तारीफ हैं भाई तारीफ के काबिल तो आप हैं है जब हम उसकी तारीफ कर रहे हैं तो तुझे बीच में टांग अड़ाने की क्या जरूरत है आज से यह कृष्णा हमारे रत का सार्थी है यह याद रखना ठीक है भाई सब ने क सब कुछ बता दिया अब तुम भी अपने आशिक के मुतालिक बताओ मां हमारे आशिक का इसके साथ कोई मुकाबला नहीं है हमारा आशिक हुबहु श्री की मानित है यहां एक बासुरी और नजाने कितनी होंगी यह बासुरी का खेल बासुरी वाला ही जाने हमें क्या कर र सुन रही है वह लड़के के मुतालिक तारीव कि पुल बांद रही है तो फिर हमें क्रिश्ट के मुतालिक कितनी तारीव करनी चाहिए अब चलो हमारा आशिक दूस्रों की खादर अपनी जान देंगा हमारे आशिक तुमारे आशिक से कोई मकाबला नहीं है तुमारे आशिक ने dew मोहबत कने वाले को मिला दिया और हमारे आशिक ने दो खानदान ओको मिला दिया इससे बढ़कर और क्या हो सकता है société हमारी खुशी के खादिर कुछ भी कर सकता है हैं न अ एक आशिक सी या तो उसकी गल्फ्रेंड खुश हो सकती है या तो उसके खांदान वाले लेकिन हमारे कृष्ष सी पुरा का पुरा गाउं खुश है शुक्रिया कृष्ष आंकर उसने तो अपने आशिक की तारीफ में बहुत कुछ कह दिया अब आप भी अपने फर्जन के मु तो आप उसकी तारीफ कर रहे हैं हमारा फर्जन हमारे पास बैटा है फिर भी हम तारीफ नहीं कररें क्या हुआ क्षा करके को यह अजीम नहीं हो एक फरजन तुमने पैदा किया तुम्हें छोड़कर फरार हो गया अपने मुस्तकबिल का आपको कोई खयाल है और उसका रोशन होना इसकी कुवत में है सम्दी जी क्या किस्मत है लगता है आपका बैटा अभी आपके साथ ही सोता है आखिर बैटा किसका है यह अजीम है चलिए चलिए चलो कि दर्वाजा बन कर देते हैं कैसा लगा सबको हिला कर रख दिया है देखा तुमारे सस्रुआल वाले कैसे सदमे में आ गए इसे कहते हैं अवार्ड विनिंग परफॉर्मेंस एक्टिंग एक माव का हासिल हो जाए तो पूरी दुनिया को दाजाओगा बॉसरे के मामलें में टांग क्यों ओडाते हो ओ तो लंगूरु के मानिंद और बाते इंसानों जैसे मालूम होता है अच्छी आधाकरी हम बताते हैं हम बताते हैं क्या था हमारे तुम नहीं परवरिश्की है रहे पेचारा हर्गिस नहीं छोड़ना हमारा आधा पीमिंट खा गया हमारे जैसे आधाकारों के लाकों करोड़ों खा चुका है और सिर्फ इतना ही नहीं यह तो सब की बैंट बचाने की बात कर रहा था हमने जितना काना उत्राइए अगर हमारे पिताजी के मुटाले कुछ बोलोगे ना तो हमारे पिताजी कई काने बख्षा बैठ सकता हूं क्या हुआ भाई साब लगता रात को सुकून से नीन नहीं आई मच्छ हुए जनाब साब वह आपका फर्जंद हमें बता नहीं सकते थे क्या हुआ भाई साथ उसने आपके साथ कुछ किया अरे क्या नहीं किया राज जोस्ते तार छेड़ी है उसकी वजह से अभी तक पुरे शरीर में म्यूजिक बच रहा है साब बहुत हुनर है उसके अ वह तो उसी के लिए पैसे लिए है ना उसकी तारीफ आपकी जबान से बहुत अच्छी लगती है एक मर्तबा और कीजिए न संदी जी क्यों नहीं संदी जी वह बहुत ताकतवर है इनी की मानिन ताकतवर है क्या किस्मत मिली आपको सबको ऐसी किस्मत मिले all the best संदी जी चराव हम एक उलजाना चराव हम जो कर रहे हैं अगर यह इल्म हुआ कि यह सब एक नाटक था तो हमारा क्या अश्र होगा हमारी हिफाज़त तो हमारे फरजंद है आपकी हिफाज़त तो आप ऊपर वाला ही कर सकता है यह खयाल तो हमें आया ही नहीं किन ख़यालों में खोई हो तुम अब ख़यालों से बाहर आओ और चुड़ी पसंद करो खुद के लिए माजी वह सुर्क चुड़िया आप पर भेहती खूब सुरिट लगेंगी जरा उन्हें पहनी है यह तो बड़ी अची बात है आपसे जादा आपके बेटी को हर चीज की पहचान है यह लीजे पहन लीजे माफ कीजिये ममी तिन बादीर हालात बहर संजीदा हो रहे हैं इसके पीछे रास क्या है इसका इल्म करना ही पड़ेगा बिल्ली फिर से बहुत के पंजे में फस गया भाया क्या कर रहे हो बिल्ली अभी अभी बीपी की दवाई खाई है बालुम होता कि आपसे मुलाकात होन सब्सक्राइब करना कि हमारे प्यारों के रिचे भुलुक करके बं फट जाए इनका खेल क्या है किसी को इल्म नहीं होता है बताओ क्या बताओं भाई होटल के मालिक तो आप है जो पकवान कहेंगे वो बना कर दे देंगे अजरा आपने दाइं जानीब देखा दाइं जान क्या है तुम और भूमी लगता है बहुत करीब आ गये हो यहां कुछ जलने की बू आ रही है क्या भाईया सब कुछ जलकर कबले ही राख हो गया और हवा का जोका उसे उड़ा कर भी ले गया अब जलने को बचाई गया जो पूह आई की परसोन रात को वो तुम्हें अपना चोड़ते हैं खत्रे की घंटी बच गई सामने ही चोड़े अब राज आ रहे हैं चलिए भाई दामाजी आप यहां क्या कर रहे हैं कुछ नहीं मामा जी इंडिया और पाकिस्तान की दर्मिया हमेशे जंग का माहौल सा रहता है ना पाकिस्तानी दहशत कर जगा जगा बंप अगर मधू के मुटालिक कुछ बोला ना था हमसे बुरा कोई नहीं होगा मामा जी मधू तो आपके पीछे ही खड़ी है हम तो मजाग कर रहे थे तुम यहां क्या कर रहे हैं बेटी नीचे कुछ रस्म चल लिए तुम भी वहीं जाओ दामाजी इसे जादा सिर पर मत बिठ हाईएगा अबल दर्जे का एहमक है होश्यार रहिएगा जी चलो बेटी यहां कौन एहमक है कौन अकल बंध है यह आपको जल्दी पता चल जाएगा है ना भाई काम हो गया है पुलिस वाला बन गया है बहुत खूड एलान करा के पूरे गाउं वालों को दावत पर बुला एक लड़की के मदद करने के खातिर उसका आशिक बनके अपने वालिद को बागयर बताए वो लड़की के घर चला गया उसके खांदान वाले काफी दबंग लोग थे वहां के बच्चे बॉब से फोटबाल और वाली वाल खेलते थे अगर वही ड्रामा आपके साथ होता औ अब क्या करते संदीजी काट के बोटी बोटी कर देता हम इसा करना है उनको अपने पास मुला कर समझा कर त्यार से अब दुबारा ऐसा नहीं करना बेठा उन्हें समझा कर छोड़ देना चाहिए जिंदगी कोई फिल्मी फसाना नहीं है संदीजी अगर ऐसा हमारे साथ किस सर कलं करे नार्यल पानी के तरह कून पीऊंगा आपके लिए खून और पानी एक है क्या समझी नाटक करना भीगुणा है और नाटक करवाना भी चोड मैजबेञे ओए वन सापयार वोन इतनी रात को कहां जा रहे हैं सम्धी जी अरे सम्धी जी सम्हाल कर उठाई यह सूटकेस लेकर आप इतनी रात को वह हम दफतर दफतर से जरूरी फोन आ था वही जा रहे हैं सम्धी जी आप थोड़े परेशान नजर आ रहे हैं अगर आपके दोस्त ने कुछ उल्टा सिधा कहा है तो बताईए काट कर बोटी बोटी कर दूगा सम्धी जी बार बार काट दूगा काट दूगा कहके बीपी क्यों बढ़ाते रहे थे वह सब छोड़िये आप जा रहे हैं जरूरत नहीं चलिए ना पिता जी अले कह रहा है जरूरत नहीं नहीं चलिये ना पिता जी नहीं को बढ़िया से समझाए दुबारा यहां से बगएर बताय जाने की हिम्मत ना हो इनकी सब्सक्राइए नहीं है बिटाजी बाप और बेटे को इसी तरह रहना चाहिए वाह कितनी मुहबबत है दोनों में किसी मसास पार्लर में चलो क्या बेटा आपके फर्जन ने तो आपको बड़ी जल्दी समझा दिया यह समझाने में वक्त नहीं ले था हर लेवल पर समझाता है उपर से लेकर नीचे तक बेटा हम तुम्हें छोड़ कर कही नहीं जाएंगे दामाजी आपके वालिद को आप हम अपने पास ही सुलाइए जरूर जालिए आप आगया आगे चलिए हम पीछे पीछे आते हैं फिर वही है है हकिकत में हमने आपको जरूर कहीं देखा है कहां देखा है दादाजी आपने उस रोज अकबार में पढ़ा था ना कि दुबै में किसे ने चार हजार सौ करोड की पूरी कमपणी खरी दिली थी यह वही है अब हमें ख्याल आया मतलब कि वो और वो हमारे पिताजी हैं तुम जिससे महबत करते हो वो आपकी छोटी पूती से यह सुनकर आपको इतना बड़ा सदमा लगा सोची हम पर क्या गुजरती होगी अब हमारा क्या होगा दादाजी देखिए इस कहानी के शुरुआ तो आपने की थी इसलिए इसका क्लाइमेक्स भी आपको ही लिखना होगा अरे यह कौन सी बड़ी बात है कृष्णा बस तु बड़ा खेल आपका ही किया हुआ है आपका फरजंद कबार देखिए जहां ज्यादा मोहबत होती है वहाँ जगड़ा भी होता है यह तो आम बात है मधु भी हमारी ही बेटी है उसको जल्दी बुला लीजिए भूमे के साथ ही मधु की भी हम शादी करवा देंगे इजासत दी तो बच्चों तयार हो ना यह क्या पिदा जी कल तक आप हमें फक्र से आगे रख रहे थे अब चोरों की मानिन पीछे खींच रहे क्या बात है क्रिश्णा जैसा तुम सूर्चरों वैसा नहीं हो रहा है बेटा यहां चल रहे माहौल और हालात को देखकर मुझ लेकिन हमें एक तकलीफ है पिताजी आप लोग यहां पर जो परिशानी छेल रहे हैं वो हमसे देखे नहीं जाए तुम जहां हो वही हमारे लिए जन्नत है तुम ही खोश देखकर हम लोग हमीशा खुश रहेंगे बेटा हमारे जिसमें हजारों बिमारी हो गई है डॉक्ट में नहीं आ रहा है मामा जी अरे ये भी उसी कबरे में जा रहे है इन्हें रोकना होगा पेटा कुछ करके उन्हें बचा लो अपना गड़बर हो जाएगी मामा सब्सक्राइब हम पहुचेंगे सीटी भी नहीं बच रहे है मामा चोटे मामा चोटे मामा चोटे मामा चोटे हमने नहीं तो हाँ आपने बुलाया था आवाज लगाई थी क्या हो रहा है यहां चाहे कुछ भी हो सब किसी को अंदर नहीं जाने देंगे यहां मामा कमरे के अंदर क्या चल रहा है चल प अबख्रे की चान पस गई कमरे में आप तीन लोग है क्या तीन लोग है तीन लोग है तीन लोग है कमरे में तीन अफराद कर रहे हैं और तू दर्वाजा बंद करके शक पैदा कर रहा है घर में इतने अफराद है कि दोनों लोगों का मिल्ला मुश्किल हो गया था इसलिए हमने यहाने का मनसुबा बनाया अब तो खुश हो ना शुक्रिया यार भूमी आज बहुत खुश लग रही है न क्रिश एक मर्तबा तुमने अपना सर हमारे कांधे पर रखा था तो हमारी जिन्दगी बदल गई थी अब एक मर्तबा और रखोगी ना तो हम तो मरी जाएंगे इसमें जारा फासला ही रखो बोमी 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 बुमी! ग्रीज़! ग्रीज़! अँ़! अँ़! ग्रीज! ग्रीज़! चैस पूदूध aye! ग्रीज़! ग्रीज़! डर को अपने साथ रखा और हिम्मत तुम लोगों में बाट दे थे भूमी पर हाथ डालने के बाद तुम लोगों में वो डर नजर नहीं आ रहा है ये नतीजा है हमारी शराफत का झाल पर टुम लका रां के रहा है खिर दो, बेजू है ग sólo है वारा दालार को वाल हिस्ट और वान जो है और जिल हो वार ग भार कांविश वो डर हम तुम सब को वापस लोटा रहे हैं भूमी को हाथ लगाने से कबल ये खयाल क्यों नहीं आया कि हम उसके साथ हैं है तेरा हाथ रूख क्यों गया हां लगा उसे हाथ लगाना आओ उससे कहे देना कि वो भूमी पर बुरी नजर डाले उससे कबल जरा हमारे मतालिक गौर फरमा ले उसकी बुरी नजर ही मर जाएगी सबी घरवाले तुम्हें महबत करने वाले समझ रहे हैं यह देखकर हमें हासी आ रही थी लेकिन तुम्हारा यह दस मिनिट का चोश देखकर उन सब की बात हाकिकत मालूम होती है हम किरदार में पूरी तरह से घुश चुके हैं अब कदम नहीं हटा सकते हैं हुआ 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 है कल तक भूमी का वाले तनहा था लगता था कि हम उसे फसा लेंगे लेकिन इस वक्त तीनों भाई संगम की तरह एक हो गए हैं अब उनका कुछ नहीं बिगार सकते भूल जाओ भूल जाओ भूमी को आज तक हमने तुम्हारी इज़त इस लेकी क्योंकि तुम हमारे वालिद हो और अगर आज तुम खौब ज़दा हो के भूमी को भूल जाने के लिए का होगे तो हम ही तुम्हारा कला दबा कर मार डालेंगे तुम्हें उसे मालूम नहीं कि उसने किस्ते दुश्मनी की हैं हम उसे दिखा देंगे कि तुम्हारी करतूर के मताबिक अगर भाई को बता दिया तो तुम्हारी धुलाई करने के बाद जाहिर भी नहीं कर पाओगी कहा कहा धुलाई हुई है क्यों खत्रा मोल ने रहे हो खामोशी चलो आज़ो मंगलम भगवान विश्णू मंगलम गरुडद्वजा मंगलम पुंड्री काक्षा है मंगलाए तनो अरी आप लोग आगे की रसम शुरू कीजे शुरू करिया शुरू करिया अरे तुम खड़े खड़े शक्ल क्या देख रहे हो हमारे संधी बनने वाले हो चलो तुम भी हा क्या हुआ संधी जी खुशी के मौके पर आपके हाथ का प्रहां हुशी से का प्रहां लाइए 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 लीजे अब आप अंगुटी पहना ये पहना दो पहना हुआ हरे इतना सोच क्या रहें दामाजी अंगुठी की जगे सीधे मंगल सुत्र पहनाने का इरादा है क्या अब हमें कोई डर नहीं है तुम आगे की तालीम चाहती थी ना जाओ जहां तक तालीम लेनी है लोग पारिशानी तो नहीं जाला अब तुम दोनों जब चाहो गए तभी तुम लोगों की शादी होगे यह हमारा वादा है अरे बाप रे परेशानी हल हो गई अब तुम्हारी जिंदगी तुम्हारी है और हमारी जिंदगी हमारे अब यूएस में सेटल हो जाओ और अपने वालिद को फोन कर देना कि कृष्ट ने तुम्हें दगा दे दिया अब उससे शादी नहीं करोंगी कुछ रोज के लिए उन तुम्हें हमसे भी बहतर लड़का जरूर मिलेगा तुम हमेशा खुछ रहो यही हमारी तमना है तुम क्यों है हमारे जिंदगी में क्यों है कल तुम हमारे साथ नहीं ही रोगे यह सोचकर हमारा दिल हमारा दिल घबरा रहा है तुम्हारे बगएर हम कैसे रहेंगे हम तुम्हें कैसे बताएं क्रिश तुम्हारे खादिर हमारे दिल में क्या जगे है किसी को दिल में बसाना आसान है, लेकिन उसे दिल से निकाला बेहत मुश्किल है, बेहत मुश्किल, बेहत मुश्किल, हम से एक वादा करो, कृष, यहां से जाने की बाद तुम कभी हमें अपनी शकल नहीं दिखाओगे? अंकल मारी है अंकल? किरदार में ज्यादा खुशाने से ऐसा ही होता है भूमी के दिल में तुम पूरी तरह से बश चुके हो तो फिर यो खामोश क्यों हो हम तुम से ही पूछ रहे हैं कुछ बोलते हैं क्यों नहीं क्रिश हम से कोई गलती हो गई क्या मदू शुक्रिया दोस्त अगर तुम क्रिश्णा को यहां नहीं बेचती तो हमारी परिशानी कभी हल नहीं होती इस भूमी के लिए वो एक अन्मोल रतन करा है इसलिए का कश को तुमहरे हवाले करने की सोच रहे हैं कि ऐना सबकी मदद करने वाला ऐसा आशिक बड़े मुश्क्र से मिलता है इस दुनिया में और तुम्हें मिल गया है इसलिए इतना हुरूर हो रहा है नाल मिट कि तुम्हारी आमानत को हम तहीं से कि तुम्हारे हवाले कर रहे हैं कृष किसी फरिष्टे से कम नहीं है ऐसा लाखों में एक होता है और वो तुम्हारा है भूमी तो फिर तुम्हारी आखों में आसे क्यों हो कि उसे दिल में बैसाकर हमारे सुपर्ट करते हुए तुम कैसे दोड़ से गुजर रही हो हम समझ सकते हैं अगर हमें इसका इल्म ना होता तो बहतर होता लेकिन हमें सब मालूम है उसे क्या कहेंगे सोचो उसके यहां से जाने की बाद सब उसे धोखे बास समझेंगे इससे तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा उसके लिए सबसे बढ़कर तुम्हारे खुशी है लडू तुम शहर में किस लड़के से मोहबत करती थी पापा वो तुम्हें दगा देने वाला यही कृष्णा है जल दफा हो यहां से चल भाग इस जिबातों में आकर तुम अपने कृष्णा पर शक कर रहे हो वो हमारे घर का दमाद बनने वाला है यह बात यह परतास नहीं कर पा रहा है तुम्हें इस घर में लाने वाला और हम दोनों को फिर से एक करने वाला अपना कृष्णा ही है आज हमें खुद से जादा इस पर एत्मार है क्रेश वो क्या बखवास कर रहा है वो कह रहा है कि तुम्हारे वालदेन यह नहीं तुम्हारे वालदेन यह हैं मधू की महबद को ठुकरा कर तुम भूमी के आशिक बन कर इहां हैं चिह क्या बखवास कर रहा है तुम कौन हो इन्हें बता दो इन सब की जुबान बंद कर दो वो जो कह रहा है वो सही है जनावरे यही हकीकत है हमारी दुखतर की जिंदगी के साथ खेल कर उसके साथ आख मिचॉली कर रहे थे नालाइक तुझे कलीजी से लगाकर पूजा की ठाली से आर्थी करते थे हम हमारे ही खांदान की आखों में धूल छोकी तुने आख जिस रोज तुमने अपनी मुहबबत को हमारे रूब रू लाने में आनाकानी की थी उसी रोज तुम हमारी नजरों से गिर गई थी कुछ नहीं सुनना आया मैं पिता जी उन्हें रोकिये ना प्लीज रोकिये प्लीज तुम्हारी किस्मत में ही धोखा लिखा था बिटा अपने दिल को तुसरी दो भाई साब रोकिये उन्हें नहीं तो मर जाएगा वो मर जाने तो भाई साब हमने कहां मर जाने तो हमने कबल ही कहा था अच्छा होता यहाने से कबल तुम इल्म कर लेते सुना नहीं क्या भूमी हमेशा हमारी ही थी हमने तुझे कबले ही समझाया था हम देखने में भले ही तुझे सीधे लगेंगे लेकिन हमें कभी छोना मत भूमी तुझे हरगेज हासिल नहीं होगे और नहीं हम तुझे से उसे मिलने देंगे भूल जातो उसे हमेशा निये भूमी का नाम तेरी जुबान पर नहीं आना चाहिए हमने तुझे एक शरीफ लड़का समझा था लेकिन तुने हमें धोखा दिया लोचा तुम दोनों एक होकर शैतानों को सबक सिखाओगे ऐसा सोचा था हमने इस तरहे एक शरीफ लड़के का यह हर्ष्ट करोगे अगर हमें मालूम होता तो तुम दोनों को मिलाने की कोशिश हर्गिस नहीं करता अगर तुम्हें मार नहीं है तो हमें मारो हमें मारो एक बात समझ लो तुम्हारी दुख्तर के सिंद्गी खराब ना हो जाए यहीं सोचकर हमारे कहें जूट की वजए से यह लड़का बगार सोचे समझे यहां आ गया शहर में मुहब्बत का नाटक करके मधू को धोखा दिया इसने खामोश नहों तुम उसे यहां बेज़ कर इस तरह करने के लिए तुम्हारी दुख्तर ने कहा था मानते हैं कि यह हकीकत है फिर भी इसने भूमी की जिन्दगी से खिलवार किया है यह एक नंबर का धोके बास है तुम्हारी जमीन जायदाद लूटी है क्या दोनों की जायदाद को जमावी कर दोगे न तो भी उसके जायदाद के सोवे हिस्से के बराबर नहीं होगा हजारों हजार करोन का मालिक है वो कोई बिखारी नहीं है अपने सारे खुशी छोड़कर इस सईव के एक जूट को हाकिकत बनाने के लिए यहां आ गया अरे ओ एहमकों जंग का मैदान बने इस घर को व्रिंदावन बना दिया खुशी से भर दिया तुमने क्या कहा उसने तुमारी दुख्तर के जिंदगी से खिलवार किया है यह वो खुद इस से मोहबबट कर बैठी है पूछलो यह सुनो हम उससे नफृत करते हैं नफृत करते हैं कहने वाले तुम खुद उससे प्यार करने लगे हो ए तो तुम्हारी दुखतर क्या चीज है बेटा ये एक आजाद महबबत का परिंदा है इससे किसी को महबबत ना हो ऐसा मुम्किन ही नहीं है समदी जी आपके लड़के ने दुश्पनी का पता का लहराने वाले दो खांदानों को एक छट के नीचे लाकर जो ऐसान किया है उसके लिए उसकी आरती उतारनी चाहिए हम वो नहीं कर रहे हम गुनहगार हैं क्योंकि हमने उसे खून से नहला दिया हमारे बच्चों की भूल की माफी हमें दे दीजिए आप भाईया भूमी को वो बदमाश उठा कर ले गया प्रेश जाले रुको भूमी अब हमारी जिम्मेदारी नहीं उसकी जिम्मेदारी है तुम दोनों मैसे उसकी हिफाज़त के लिए कोई नहीं जाएगा वो जाएगा हमारा शेर तुमने वादा किया था कि जिस काम के लिए तुम आयो उसे मुकमल करोगे जाओ भूमी को वापस लेकर आओ जाओ हारकत तुम्हारी गंदी जरूर है लेकिन तुम्हारी कमिटमेंट हमें पसंद आई तुम्हें हिदायत दी थी ना हमने कि हमें छेडने की कोशिश मत करना आजा आजा अजा जाए खन्क वलाब जार आफै वांसु टूहरा दो मुझे हैं, भुटो अरएणार मुझे हैं। अगर भूमी को हमसे चीन कर ले जाना होना तो उटकर खड़ा हो के दिखा मुकाबला कर हमारा भूमी की चानिब देखनामाद वो हमारी है तो क्या किया जाएं? इसके बगार वो रह नहीं सकती उसके बगार ये नहीं रह सकता क्या किया जाएं अब बेटा कृष्णा इन दोनों में से तुम्हारे दिल में कौन है? समझ गया समझ गया बड़े तुम ही बताओ अब अब हम क्या कहें अब सुबह मुर्गा बाग देता इसके कहने से तो इसे ही कहने दिजिए अहां कौन हम? और नहीं तो कौन इस घर में बंदूग तो तुम ही हो ना? बंदूग याकीनन हम है लेकिन बुलेट वो है वो किस बंदूग से चलेगा आपको इल्म नहीं किया? क्रेश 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 चलो मंदिर चलते हैं मंदिर क्यों? मंदिर क्यों जाते हैं नहीं जानते? कोई परिशानी आये तो भगवान को मसका मारने के लिए मंदिर जाया जाता है हमें तो कोई परिशानी नहीं है क्या भगवान जी हमने जरा सा मज़ाग क्या कर दिया आप ने तो अपने दिल पर ले लिया अब उसकी इतनी बड़ी सजा तो मत दीजी यह जो हमारी परिशानी है न आप अब आपको ही हल करनी पड़ेगे आप जिसकी जानिप इशारा करेंगे न हम उससे ही शादिय कर प्रभूँ ये के सिमा है कर दो कर दो